सर्दियां शुरू हो चुकी थी। सुबह के साढ़े चार बज रहे थे। नेहा नींद में ही शोर मचाते हुए घड़ी के टिक टिक अलार्म को बंद करके फिर से वापस अपनी चादर में सिमट गई। आज नेहा को तनिक भी उठने की इच्छा नहीं थी। वैसे भी नेहा की नई नई शादी हुई थी और उसे सुबह उठने की आदत नहीं थी। मायके में तो सर्दी शुरू होते ही नेहा की माँ सुबह उठने से मना कर देती थी, क्योंकि नेहा को सर्दी कुछ ज़्यादा ही जल्दी लग जाया करती थी। और फिर जब एक बार खांसी लग जाए तो पूरी ठंडी नेहा खांस खांस कर बिताती। लेकिन मायके के सुख ससुराल में कहाँ। नेहा को वापस सोता देख पति नीरज ने झकझोरा।
नेहा नेहा उठो यार, साढ़े चार बज गए। बच्चों को तैयार कर स्कूल नहीं भेजना है क्या? देर करोगी तो आज फिर से बच्चे बिना लंच बॉक्स के चले जाएँगे और तुम्हें वापस से भाभी की खरी खोटी सुननी पड़ेगी, जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आती।
नीरज एक सुर में बोले जा रहा था, जिसे सुन नेहा को बहुत खींच हो रही थी। थक हार कर नेहा बेमन से बिस्तर पर से उठी। नेहा को बिस्तर छोड़ते देख नीरज वापस तकिए में मुँह दबाकर सो गया। नेहा की शादी को करीब चार महीने ही हुए थे। नेहा के ससुराल में जेठ जेठानी, उनके दो बच्चे, एक ननद, पति नीरज और स्वयं नेहा, बस इतने जने ही रहते हैं। नेहा साधारण परिवार में पली बढ़ी लड़की है। माँ ने शादी से पहले यही सिखाया था कि ससुराल में बनाकर रखने में ही भलाई है। सो वही सोच नेहा चुपचाप जो सब कहते करती जाती। सुबह चार बजे उठकर नाश्ता तैयार करना, जेठानी के बच्चों को जगाकर नित्य कर्म करवाना, फिर स्कूल के लिए तैयार करना, सब नेहा के मत्थे है। और इस दौरान जेठानी जी अपने कमरे में सोती रहती है। यहाँ तक कि सुबह सुबह घर का कोई भी सदस्य नेहा की मदद करने के लिए नहीं उठता। बच्चों को स्कूल भेजने के बाद नेहा रसोई के अधूरे काम निपटाने में लग गई और सर्दी से लगातार छींक भी आ रही थी, इसीलिए फटाफट चाय बनाई। चाय की एक चुस्की लेते ही नेहा की जान में जान आई और छींक आनी बंद हो गई। धीरे सभी लोग सोकर उठने लगे थे कि तभी जेठानी जी तमतमाते हुए नेहा के पास आई और कॉपी दिखाकर चीखते हुए बोली,
नेहा, ये क्या है? तुमने बच्चों के बैग में स्कूल की कॉपी नहीं रखी, जबकि मैंने वहीं सामने मेज पर रख छोड़ी थी। आखिर तुम्हारा ध्यान कहाँ रहता है?
भाभी, मैं तो भूल ही गई, पर बच्चों ने भी तो याद नहीं दिलाया।
वाह, ये बढ़िया है। अपनी गलती मेरे मासूम बच्चों पर डाल दो। अरे वो तो बच्चे हैं, कम अक्ल हैं, पर तुम्हारी अक्ल क्या घास चढ़ने गई थी?
जेठानी की सुन नेहा की आँखें गीली हो गई। सुबह सुबह अपनी नींद चैन उड़ाकर इतना सब कुछ करने के बाद भी ऐसे बोल सुन कोई भी भड़क जाता, पर फिर भी नेहा खुद पर संयम रख कुछ नहीं बोली। दिन भर काम करते हुए बीत गए। रात को जब नेहा सारे काम निपटाने के बाद सोने गई,
हद है नेहा, जब देखो गड़बड़ करती रहती हो। आज फिर से भाभी ने सुना दिया ना, तुम मायके में भी ऐसे ही गलतियाँ करती थी क्या?
लैपटॉप पर काम करते हुए नीरज चुटकी लेते हुए बोला, जो घर से ही अपना काम करता था। नीरज ने आग में घी डालने का काम किया था, सो नेहा भड़क उठी। नीरज, मैं अब और यहाँ नहीं रह सकती। मैं दीदी के बोल बचन सुनकर परेशान हो गई हूँ। तुम ही बताओ, बच्चे उनके, उन्होंने पैदा किए, फिर उन्हें स्कूल भेजने की ज़िम्मेदारी मेरी क्यों? नीरज, मैं कह देती हूँ, कल से मैं इतनी जल्दी नहीं उठने वाली। नेहा का इतना कहना था कि नीरज की आँखों में खून उतर आया और उसने नेहा की ओर गुस्से से देखते हुए बोला,
क्या कहा तुमने? तुम सुबह नहीं उठोगी? तुम्हारे बाप का घर नहीं जो जब मर्ज़ी सोओगी जब मर्ज़ी उठोगी। ये तुम्हारा ससुराल है। माँ पापा के गुजरने के बाद भाभी ने इस घर को बहुत संभाला है और वह उम्र में ओहदे में तुमसे बड़ी हैं। इस नाते वे जैसा कहती हैं तुम्हें सुनना पड़ेगा, और अगर नहीं करना तो अपना सामान बाँध मायके जाने की तैयारी कर लो।
पति की सुनकर नेहा दंग रह गई। भला कोई पति अपनी पत्नी के साथ ऐसा व्यवहार कैसे कर सकता है? यह सोच नेहा पूरी रात रोती रही। पति के रूखेपन को जान नेहा ज़्यादा कुछ नहीं बोल पाई, लेकिन अब मन ही मन कुढ़ती रहती। इधर जेठानी जी दिन भर बस आराम करती और ननद उसे तो कॉलेज और दोस्तों से फुर्सत ही नहीं रहती, जो घर के कामों में मदद करती। इसी तरह एक दिन सुबह चार बजे अलार्म बजने के साथ नेहा बिस्तर से उठकर खड़ी हुई। तब उसे कमज़ोरी महसूस हुई और चक्कर खाकर गिर पड़ी। गिरने की आवाज़ सुन नीरज फटाफट उठा। उसने नेहा को उठाकर बिस्तर पर लिटाया और मुँह पर पानी के छींटे मारे। तब जाकर नेहा को होश आई।
क्या हुआ नेहा, तुम बेहोश कैसे हो गई?
पता नहीं, बहुत कमज़ोरी महसूस हो रही थी और फिर मैं गिर पड़ी।
ठीक है, तुम आराम करो, मैं भाभी से बोल देता हूँ आज वे बच्चों को स्कूल के लिए तैयार कर दें।
इतना कहकर नीरज भाभी को उठाने गया।
भाभी, नेहा चक्कर खाकर गिर गई थी तो मैंने उसे आराम करने को कहा है। भाभी, आज आप बच्चों को स्कूल के लिए तैयार कर दीजिए ना।
लेकिन यहाँ नेहा की सुन भाभी ने सहानुभूति दिखाने के बजाय कटाक्ष करते हुए कहा,
देवर जी, आप भी आ गए न झांसे में। ये औरतें होती ही ऐसी है, मैं सब जानती हूँ, कोई तबीयत नहीं बिगड़ी होगी, बस सुबह न उठने के बहाने बना रही है तुम्हारी बीबी।
बोलते हुए भाभी की खींच नीरज को बिल्कुल पसंद नहीं आई। भाभी के मुख से ऐसी बातें सुन आज पहली बार नीरज को एहसास हुआ कि इतना करने के बाद भी उसकी पत्नी के बारे में भाभी ने कैसी ओछी राय बना रखी है। खैर, उस दिन दोपहर से पहले नीरज नेहा को अस्पताल ले गया, जहां डॉक्टर ने नेहा की प्रेगनेंसी कंफर्म की। खुशखबरी सुन दोनों पति पत्नी बहुत खुश हुए, लेकिन जेठानी जी के चेहरे पर खुशी कम और चिंता की लकीरें ज्यादा नजर आ रही थी, क्योंकि अब उन्हें घर का सारा काम जो करना पड़ता।
देवर जी, नेहा गर्भवती है, अब ऐसे में मैं दो दो बच्चों को लेकर उसकी खातिरदारी नहीं कर सकती। आप एक काम करो कि नेहा को उसके मायके छोड़ आओ, वहाँ पर उसकी माँ उसकी देखभाल करने के लिए होगी तो नेहा को भी अच्छा लगेगा। पर अभी तो पहला महीना है भाभी, और अभी से मायके भेज दूं? भाभी ये कैसी बातें कर रही हैं?
आपको नहीं भेजना तो मत भेजिए, लेकिन मैं कह देती हूँ, मुझसे सेवा करवाने की उम्मीद मत रखिएगा। अब मुझ में इतनी ताकत नहीं कि पूरे परिवार के साथ साथ एक और की देखभाल कर सकूं।
भाभी ये आप क्या कर रही हैं? जिसके बच्चों के लिए नेहा सुबह सुबह जग जाया करती है और उफ तक नहीं करती, जबकि आज के समय में कौन लड़की किसी दूसरे के बच्चों को हाथ लगाती है, और उस पर भी आप उसे इतनी खरी खोटी सुनाने से बाज भी नहीं आती हैं। और आज जब उसे आपकी जरूरत पड़ी तो आप कहती हैं मायके भेज दो। नहीं, मेरी पत्नी मायके नहीं जाएगी। मेरी पत्नी की सेवा करने के लिए अभी मैं जीवित हूँ। लेकिन याद रखिएगा भाभी, वक्त सबका बदलता है। आज नेहा को आपकी जरूरत थी तो आपने मुंह फेर लिया। ऐसा ना हो कि कभी आपको हमारी जरूरत पड़े और।
कहते हुए नीरज चुप हो गया। पर आज नेहा के दिल को बहुत सुकून मिला था, क्योंकि उसके पति ने उसके दर्द को समझ लिया था और उसके साथ खड़ा भी था। दूसरे दिन सुबह सुबह नेहा की नींद खुली तो घड़ी देखकर चौंक गई। अरे साढ़े पाँच बज गए, ये अलार्म किसने बंद कर दिया? पता नहीं बच्चे स्कूल गए भी या नहीं। बोलती हुई नेहा हड़बड़ा कर उठने ही वाली थी कि नीरज ने उसे रोक लिया।
नेहा, चुपचाप सो जाओ, तुम्हें आराम की जरूरत है। और रही बात बच्चों के स्कूल जाने की, तो यह बच्चों की माँ की जिम्मेदारी है, ना कि तुम्हारी। हाँ, अलार्म क्लॉक मैंने ही बंद कर दिया ताकि तुम इस ठंडी में चैन से सो सको।
नीरज का साथ पाकर नेहा बहुत खुश थी। उसके इतने दिनों की तकलीफ नीरज ने पल भर में दूर कर दी थी। तो दोस्तों, आपको ये हमारी कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।